नमस्कार दोस्तों, मैं हयात मोहम्मद टेक्निकल जन channel में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं कुछ ऐसे smartphone के बारे में बताऊंगा जो हाल ही में लॉन्च हुए हैं। मैं इसके स्पेक्स और battery और सारे चीज़ों के बारे में आप लोगों को बताता हूं। सबसे पहले मैं बात करता हूं motorola moto g31 के बारे में, जो अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है। इसमें 6.47 इंच का एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है, जो 16 हर्ट्स रिफ्रेश रेट और 700 निट्स की पीक ब्राइटनेस दिया गया है। डिस्प्ले क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त दिया गया है। इसमें सिंगल स्पीकर दिया गया है। अब बात करते हैं इसके कैमरे की, तो इसमें ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। 15 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है। सेल्फी के लिए 13 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। अब इसके processor की बात करें तो इसमें MediaTek Helio G85 processor दिया गया है। इस processor पर अच्छा खासा गेमिंग कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। हाइब्रिड सिम स्लॉट दिया गया है, यानी दो सिम या एक सिम एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इसमें 5000 एम एच की battery दी गई है, जो 20 वाट फास्ट चार्जिंग के साथ आता है। इसकी प्राइस की बात करें तो इसमें फोर जी बी रैम और sixty four G B internal memory के साथ बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये और six G B RAM one twenty eight G B internal memory के साथ चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का है। यदि channel को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, जिससे हमारी लेटेस्ट video की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। अगला फ़ोन लॉन्च हुआ है इन्फिनिक्स की तरफ से, जो प्राइस के हिसाब से बहुत दमदार फीचर दिया गया है। infinix note 11, इसमें 6.7 इंच की full H D super AMOLED display 16 hertz refresh rate के साथ दिया गया है, जो एक कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास के साथ आता है। ज़बरदस्त डिस्प्ले दिया गया है, जिससे आपको कोई शिकायत नहीं होने वाली है। इसकी बॉडी कार्बोनेट का बना हुआ है। इसके साइड में फिंगरप्रिंट दिया हुआ है। इसमें MediaTek Helio G88 processor दिया गया है, जिसमें गेमिंग बहुत अच्छे से कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब बात करें इसके कैमरे की, 15 मेगापिक्सल का कैमरा, 2 मेगापिक्सल का सेकेंडरी कैमरा दिया गया है और इसमें एआई का सपोर्ट भी दिया गया है। सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल का camera प्लस एलईडी फ्लैश भी दिया गया है। इसमें ट्रिपल सिम स्लॉट दिया गया है, यानी दो सिम और एक मेमोरी कार्ड एक साथ लगा सकते हैं। इसमें स्टीरियो स्पीकर भी दिया गया है, जो एक बहुत अच्छी बात है। इसमें पाँच हज़ार एम एच की battery दिया गया है, साथ में 33 वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है। यह टाइप सी पोर्ट के साथ आता है। यह फोर जी बी रैम और sixty four G B internal memory के साथ ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का है। इस प्राइस पर मैं तो यही कहूँगा कि बहुत ज़बरदस्त फ़ोन है, क्योंकि इसमें super AMOLED display दिया गया है, जो कि मुझे काफ़ी पसंद है और processor भी काफ़ी अच्छा दिया गया है, जो गेमिंग में भी कोई परेशानी नहीं होगी। मैं तो यही कहूँगा कि पैसा वसूल फ़ोन है।
अगला फ़ोन है मोटोरोला की तरफ से, motorola moto G fifty one five G. यह एक 5G फ़ोन है। इसमें 5G के 12 बैंड दिए गए हैं, 12 बैंड का सपोर्ट जो कि एक अच्छी बात है। इसमें 6.8 इंच की full H D I P S display दिया गया है। इसके स्क्रीन प्रोटेक्शन के लिए एन ई जी का सपोर्ट दिया गया है। इसमें 600 निट्स की पीक ब्राइटनेस का सपोर्ट दिया गया है। 120 हर्ट्स का रिफ्रेश रेट दिया गया है। इसमें कैरियर एग्रीगेशन का भी सपोर्ट दिया गया है। अब बात करें इसके कैमरे की तो इसमें 15 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो फ्रंट कैमरा दिया गया है। इसके साइड में फिंगरप्रिंट दिया गया है। इसमें हाइब्रिड सिम स्लॉट दिया गया है, यानी दो सिम या एक सिम एक मेमोरी कार्ड एक साथ यूज कर सकते हैं। इसके प्रोसेसर की बात करें तो इसमें Qualcomm Snapdragon 480 plus processor दिया गया है, जो पहली बार यूज हुआ है। यह प्रोसेसर लगभग क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 720G के आसपास आता है। इसमें पाँच हज़ार एम एच की battery दिया गया है। यह फोर जी बी रैम और sixty four G B internal memory के साथ चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का मिलता है। अभी हमने कुछ mobile phones के बारे में बताया जो कि रिसेंटली लॉन्च हुए हैं। इसके स्पेक्स और प्राइस के हिसाब से सभी फ़ोन काफ़ी अच्छे हैं और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें जो प्रोसेसर यूज हुआ है तो गेमिंग के लिए बहुत अच्छा प्रोसेसर दिया गया है। यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके।